हलो गाईज, वेलकम टू पूरी पड़ाई तो अजम स्टार्ट करने वाले हैं CSS font जिसमें हम देखिंगे CSS font family the font family of a text is set with the font family property, font family property इसे आप font लगा सकते हैं अपने text में the font family property should hold the several font name as a fallback system if the browser does not support the first font it tries the next font and so on मतलब कि आपका जो fallback system है वो ये बता रहा है font family में कि अगर आपका एक font ब्राउजर पर support नहीं करता है तो next font हम डाल सकते हैं ऐसे हम several fonts डाल सकते हैं options में मैं आपको example देता हूं चाकि आपको चीडियों हों समझ में आएंगी ये आप सामने देख सकते हैं font family लिखा हूँ है इसके बाद लिखा हूँ है times new roman तो आप times new roman यूज कर सकते हैं उसके बाद times यूज कर सकते हैं several यूज कर सकते हैं अभी मैंने ये जो comma लगाया इस सब का क्या मतलब है मैं बता देता हूं अपको ये जो times new roman है अगर वो ब्राउजर पर support नहीं करता है तो हमारा इसके बाद times चलेगा अगर times भी support नहीं करता है तो serif चलेगा अगर ये भी support नहीं करता है तो हम next कोई और font भी लगा सकते हैं तो इस तरह से आप different options दे सकते हैं ताकि आपका ब्राउजर पर कुछ font जो है वो support कर जाए note if the name of the font family is more than one word it must be quotation in the quotation marks like the times new roman तो जो times new roman लिखा हुआ है वो more than one word का है तो इसलिए हम quotation marks के अंदर लगाएंगे उसको तो हम चीरे use करके देखते हैं ये चीरे कैसे चल रहे हैं इसके लिए अपने notepad पर जाएंगे notepad पर हम कोई भी CSA start करते हैं हम style से ये हमारा starting font है ये हमारा closing font है ये दोनों tag लगाएंगे हम starting और ending के लिए इसके बाद आप क्या use करेंगे अगर आपको इसका font change करना है h1 का font change करना है या फिर p का font change करना है तो अब लिखेंगे p then after opening and closing curly braces उसके बाद font family font family और आपको जैसे वर्दाना देना है तो ये भी दे सकते हैं या फिर आपका times new roman दे सकते हैं तो ये सब आप use कर सकते हैं और मैं इसे save करूंगा save as उसके बाद css font.html से मैं इसे save कर रहा हूं और आपको जैसे save है अभी मैं क्या करता हूं इसको open करता हूं css font से हमारा save है css font.html इसे मैं open करूंगा किसी browser में इसे open कर सकते हैं मैं या पर google chrome में इस open कर रहा हूं तो आप अब देख सकते हैं कि जो default font है हमारा इस तरह से नहीं होता है यह हमारा वर्दाना में change हो गया है अगर मैं आपको default font दिखाऊं उसका अगर मैं यह सब हटा दूँगा कुछ समय के लिए और इसे मैं save कर देता हूं यह font में change हो गया इस तरह से आपके font properties work करते हैं अब different friends fonts लगा सकते हैं उसमें next हम देखते हैं font style the font style properties mostly used to specify the italic text italic text लगाने के लिए use होती है इसमें हमारा font style italic हो सकता है, oblique हो सकता है और normal भी हो सकता है तो normal तो by default रहता है, हम italic use कर लिखते है, italic और oblique में सिर्फ यह difference है यह थोड़ा सा tilt होता है, थोड़ा degree tilt होता है और यह roman में होता है oblique बाकि हम italic use करते हैं mainly तो font style हम लगाएंगे यहां पर font style और यहां पर लिखेंगे अपना italic और इसे आप save करेंगे, save करने के बाता होगा ब्राउजर में जाएंगे यहां पर reload करेंगे तो आप देखें के changement क्या हो रहा है तो यह italic हो गया है थोड़ा सा tilt हो गया है इस तरह से आप oblique भी यूज कर सकते हैं आपर तो next देखते है अपना font weight, font weight, font weight property specify the weight of the font किस तरह से यूज कर सकते हैं अब bold लिखते हैं और इसको हम save करेंगे, save करने के बाद इससे हम refresh करेंगे तो आप देख सकते हैं यह bold हो गया है इसका जो weight है वो bold हो गया है तो इस तरह से आप font weight यूज कर सकते हैं next हम देखेंगे font size, the font size property set the size of the text, अभी आपको size उसका अगर increase करना है, decrease करना है तो इस तरह से आप कर सकते हैं font size का property यूज करके, किस तरह से font size यूज करके 20 पिक्सल है तो हम इसे use करने देखते हैं font size को font size अब यहाँ पर हम 10 पिक्सल लिखते हैं यहाँ पर और इसको हम save करते हैं save करने का ब्राउजर में जाएंगे, इसके पदर इससे reload करेंगे, तो आप देख सकते हैं यह जो है, आपका 10 पिक्सल का हो गया है इससे हम, अभी हम 30 पिक्सल करते हैं और इसको save करते हैं, save करने के बाद इससे हम reload करेंगे, तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपका size जो है, वो increase हो चुका है तो इस तरह से आप font का size increase कर सकते हैं So I hope आपको CSS font zone में आया होगा So thank you guys, meet me in the next video, तब तक के लिए, good bye Your feedback is valuable for all, so please comment, like and share with your friends, thank you Thank you